कर अच्छ और आज की वीडियो बात करने वाले हैं 9th class के next topic that is number system अज हम स्टार्ट करेंगे number system number system क्या होता है और बहुत को चुछ बढ़ेंगे तो summer system start करने से पहले मैं बता तूं कि number system बहुत ही basic topic मतलब एक तरीक से तो 9th class ही basic है को कि तो मैंस में जो भी पढ़ोगे ना मैंस का science में भी जो भी पढ़ोगे वो सारे चीज आगे हमाने वाली है तो हर चीज को थोड़े deep में पढ़ने की कोशिच करना समझने की कोशिच करना रटने के बदर तो number system की बात कर लेते हैं तो अब number system में पढ़ेंगे की numbers क्या होते है natural numbers क्या होते है real numbers क्या होते है teachers क्या होते है इन सब को अब डायरेक्ट लिए 9th class में यूज करेंगे तो आपने को मतलब समझाना चाहिए इसलिए अपन 9th class में से basic part करते हैं तो और भी बहुत सारी सीजे बढ़ेंगे तो आज basically में इसका overview देने वालों कि हम पढ़ेंगे क्या क्या और इसका real world में use क्या है ठीक है चलो start करते हैं तो number system number system में हम सब सब करेंगे number system by number system क्यों पढ़ेंगे इसका real world में meaning क्या होता है वो पढ़ेंगे ठीक है उसके बाद introduction and इंट्रोडक्ष्ण में क्या करेंगे introduction में पढ़ेंगे natural number क्या होते हैं integers क्या होते हैं real numbers क्या होते हैं मतलब मैं बेशिक सा intro दूबा कि यह सारे numbers होते क्या है और इसका use क्या होता है ठीक है और उनको मतलब कैसे categorize किया यह सारे इस जीजिए उसके बाद क्या होते हैं इनको number line पर represent कैसे करते हैं मने यह सब पढ़ेंगे ठीक है उसके बाद real number और decimal expansion मतलब अगर हमने डिवाइट करने को देश लिया कि real number को पढ़ा कि real number होता क्या है इसके बाद रियल नंबर्स का अपर decimal expansion कर सकाएंगे वह सारी चीज़े लिए तो अगर्या को मैं देंगे दिवाइट करो 3 को 2 को 3 से तो इसका कैसे expansion में कहां तक expand करना है और कैसा होता है वह सारी चीज़े में उसके बाद आता है रिप्रेजेंटेशन ओफ रियल नंबर्स करते हैं यह चीज़े लेखेंगे अबर उसके बाद आता है operation और बतलब रियल नंबर्स को क्या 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 प्रेशन सो सकते हैं अर्थमेंटिक और इसे exponents के का laws और वह सारी चीज़े लेखेंगे यह विल्कुर बेसिक पाथ है जो हम करेंगी आगे आने वाले सारे लेक्शर्स में नंबर्स सिस्क्रम में तो आज मैं बेसिक सा बता देता हो तिन नंबर्स प्रेशन क्यों बढ़ो है तो तुमें पता ही है कि कोई भी चीज बेना नंबर चीज कर सकते हैं क्या आगर तो मैं कुछ भी बोलू करना नमबर हुआ हुआ चाहिं पर गोलुग कर दो जाए तुम से किसी बोला तुम्है जानेग लेट घरा हुए और अगर goof 50 वो number है तो numbers के वेना कुछ कर ही नहीं सकते है, numbers तारो तरफ है हमारे, हमें numbers दील करना है, numbers कैसे होते है, क्या होता है, हिस सारी चिज़ पता होने से है, तो basically number के वेना कुछ नहीं हो सकता है, in real world में बहुत जारा user numbers का, ठीक है number के मेना mathematics ही नहीं है, ठीक है चलो तो अब देखते हैं एक तो यह नमबर सिस्टम क्यों उसकरते हैं तो देखो भी नमबर तो बहुत सारे होते हैं तो इस अब नमबर को और बनाइस करने के लिए यह 01234 यहां पर माइनस वाजा दखते हैं आओर से वियージण करते हैं अबbrahim नमबर सारे मिल श्री फार नमबर तो यह कंटखस करने क्या है तो कि रडिगी करने से क्या है है कि हमें समझ आगे है कि यह particular type of number इदर लाइँ करते हैं वाञिव हमें पढ़ने में बहुत इजी हो गां रिख सिंद्रिशा तो कुछ एक लोल बर टेमोर ट्याला बकटा है लाड़न टेक्षर में देखिए कि यह एक लिकल नंबर क्या है पहले लेक्षर से बहुत चादा पढ़ा देंके तो भई खौफ का माहूल बन जाएगा कि इतना सारा पढ़ाता है कि नहीं नहीं आराम से पढ़ेंगे चिल मार के पढ़ेंगे विल्कुल हर चीज तमझ आए समझ तुम्हें को इंस्ट्रगाम पर डीम करो और कमेंड बॉक्स सब्सक्राइब करेंगे वाकि नोट्स में हर चीज की मेंने डेफिनिशन दी है हर चीज का फॉर्मॉला दिया है हर चीज के प्रूव थी है तो तुम्हें कोई दिक्कत होगी नहीं ठीक है तो आज के लिए इतना है आज अपन यह साजी चीज़े देख लिए नेक्स को डाई कि अचे यह आज rés़ धुड़ अट्यों का एब ज के भी उटेफ उवार पकई में रस Birth